रवें उपिपन्हें निरज दयदा से मैं उट्चंद खुशकिस्मतों मिलें जिनको निरज दयदा से मिलने का मौका मिला कुछ इक मतब ड़भ दा नहीं बहुत घनिष्ट संब्द नहीं पर हाँ काफी बार मिला हू उन से और मैं पहली बार झाला से मैंने उसे पूछा कि मैं आपको गोपाल जादा बुलाओं या नीरज जादा बुलाओं तो उन्होंने उसे पूछा क्या तुम पढ़ते हो जी पढ़ता हो क्या तुम लिखते हो जी मैं लिखता हूं क्या लिखते हो मैं या तो इश्क लिखता हूं या मैं दर्द लिखता बोले अच्छा तो मुझे नीरज बुलाओ एसा क्यों। नीरज मेरा वो नाम है जो मेरे सारे दोस्ट मुझे जानते हैं वहाँ से। खीक है। शरी मैं आको नीरज आधा बलाता हु। तो नीरज आधा से मेरा रिष्टा थोड़ी था पचकाना टाइप कर था। मैं उनको बड़ा उसाद बुलाता था और मुझे छोटा उसाद बुलाते थे और एक चीज मुझे नदी बहुत अच्छी लगी थी कि एक बार जब मैं उनके पास गया था और वैनल से पूछा था कि मैं लिखने ही पा रहा हूं बहुत टाइम से मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है मैं क्या करूं तो उन्होंने मुझे का कि इश्क किया है कभी बहुत अर्सा बीद गया उसी इसको इश्क करो लिखना सीख जाओंगे तो निरश दादा को प्रणाम जहां पर भी है अब मुझे देख रहे हैं तो उनका आश यह प्यासों की प्रेम सभा है यहां संभल कर आना जी जो भी आये यहीं किसी का हो जाए दिवाना जी ऐसा बरसे रंग यहां पर जनम जनम तक मन भीगे फागुन बिना चुनरिया भीगे सावन बिना भवन भीगे ऐसी बारिश होए यहीं पर बचे न कोई घराना जी यह प्यासों की प्रेम सभा है यहां संभल कर आना जी यहां न जगड़ा जाती पाती का और न जंजट मजब का एक सभी की प्यास यहां पर एक ही बस प्याला सब का यहीं प्यासे मिलना हो तो परते सभी हटाना जी यह प्यासों की प्रेम सभा है यहां दूई की सुईना चुपती घुले बताशा पानी में पहने ताज फकीर घूमते मौला की राजधानी में यहां नाओं में नदिया डूबे सागर सीप समाना जी यह प्यासों की प्रेम सभा है यहां संभल कर आना जी यहां ना कीमत कुछ पैसे की यहां ना कीमत कुछ पैसे की कीमत सिर्फ सुगंधों की छुपे हुए हैं लाख रतन इस गुड़ी में पैबंदों की हर कोई बिनमोल पियोगे खुला यहां मैं खाना जी यह प्यासों की प्रेम सभा है यहां संभल कर आना जी और यह आखरी हुआ हुआ है